नमस्कार दोस्तों, नब्बे शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। असम और मिजोरम के बीच का सीमा विवाद एक बार फिर हिंसक हो उठा। असम और मिजोरम की सीमा से लगे असम के कछार जिले में आम नागरिकों और असम पुलिस के बीच हुई झड़प में छह जवान मारे गए और करीब 50 गंभीर रूप से घायल हो गए। विचित्र है कि इसमें दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री भी जुबानी जंग में शामिल देखे गए। असम के मुख्यमंत्री ने आरोप लगाया कि मिजोरम की पुलिस ने हिंसा को भड़काया और उपद्रवियों का साथ दिया। वहीं मिजोरम के मुख्यमंत्री ने असम पर आरोप लगाया। हालांकि बाद में केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देश पर दोनों मुख्यमंत्रियों ने आपस में बातचीत कर ली, मगर इससे एक विचित्र स्थिति तो पैदा हो ही गई। इस हिंसक घटना के दो दिन पहले ही केंद्रीय गृह मंत्री ने सीमा विवाद सुलझाने के लिए पूर्वोत्तर राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बातचीत की थी। इस घटना से एक बारगी किसी को भी हैरानी हो सकती है कि स्वतंत्र भारत के भीतर दो राज्य अपनी सीमा को लेकर इस तरह कैसे उलझ गए, मगर यह विवाद कोई नया नहीं है। ब्रिटिश हुकूमत के समय से चले आ रहे इस विवाद को सुलझाने के कई प्रयास हुए पर सफल नहीं हो पाए। असम से सटे छहों राज्यों के जनजातीय समुदाय अक्सर अपनी पहचान और जातीय अस्मिता को लेकर अक्सर आंदोलन पर उतर आते हैं। उसका असर असम पर ही पड़ता है, क्योंकि इनमें से ज़्यादातर राज्यों का गठन असम को काटकर किया गया है। असम और मिजोरम करीब एक किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं। इस पर दोनों राज्यों के तीन तीन ज़िले जुड़े हुए हैं। पहाड़, जंगल, नदी जैसे घाटी की वजह से इस क्षेत्र की सीमा बदलती रहती है। इसे सुलझाने के लिए कई दौर की बातचीत हो चुकी है। उन्नीस सौ पचानवे में इस इलाके में निर्जन पट्टी बनाने का प्रस्ताव रखा गया था, मगर मिजोरम के लोगों ने उसे मानने से इनकार कर दिया था। इसके चलते कभी असम तो कभी मिजोरम के लोग अपनी ज़मीन पर दूसरे राज्य के लोगों के कब्जा कर लेने का आरोप लगाते हैं। पिछले साल भी इसी तरह का तनाव पैदा हो गया था। मिजो आदिवासियों का कहना है कि उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के वक्त 1875 में हुए सीमा समझौते को मानते हैं, इसीलिए अपनी ज़मीन पर असम के लोगों का कब्जा बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब इन राज्यों में भूमि विवाद के अलावा कुछ राजनीतिक वजहें भी जुड़ गई हैं। जिस इलाके में यह विवाद हुआ, वहाँ मुस्लिम आबादी अधिक है और असम के लोगों का कहना है कि उनमें से ज़्यादातर लोग बाहर से आए हुए हैं और बिना अपनी पुख्ता पहचान के वहाँ रह रहे हैं। उनकी आबादी तेज़ी से बढ़ रही है और वे असम की तरफ के भूभाग पर फैलते जा रहे हैं। असम में हिमंत विश्व शर्मा ने मुख्यमंत्री पद की ज़िम्मेदारी संभालने के साथ ही जिस तरह घुसपैठियों को बाहर निकालने का संकल्प दोहराया, शायद उससे मिजोरम के इस इलाके में रह रहे लोगों में कुछ भय व्याप्त हुआ होगा। फिर शर्मा ने जिस तरह इस घटना के बाद मिजोरम के पुलिसकर्मियों के जश्न मनाने की तस्वीर साझा की, उससे भी उनके विचारों का पता मिलता है। दोनों राज्यों में भाजपा और भाजपा समर्थित सरकारें हैं। अगर वे केंद्र के साथ तालमेल करके इस समस्या का समाधान नहीं निकालेंगी तो यह समस्या नासूर ही बनती जाएगी। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।